नमस्कार, आप सभी दर्शकों का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel AAS horticulture and nature में। जैसे कि हमारे वीडियोज में हम लेकर आते हैं आपके लिए बहुत सारे पेड़ पौधे, खेती किसानी के बारे में जानकारी। उसी प्रकार हम बहुत सारे कुछ आयुर्वेदिक पेड़ पौधों के भी जानकारी आपको देते रहते हैं। और पिछले कुछ समय में हमें कुछ लोगों ने कमेंट किए थे या फ़ोन कॉल करे थे कि उन्हें भूनिम, जी हाँ भूनिम जिसे कहा जाता है मराठी में, उसकी कुछ जानकारी चाहिए। तो आज हमारे पास जो पौधा है हम उसके बारे में जानकारी देंगे और उसके जो फ़ायदे हैं वह भी आपको बताएंगे। एक दिव्य औषधि है यह भूनीम जिसे कहा जाता है। तो आप यहाँ दे सकते हैं, ये जो हमारे यहाँ पौधा लगा हुआ है, जी हाँ, इसे भूनीम मराठी में कहा जाता है और इसे संस्कृत में कालमेघ या कालमेघ कहा जाता है और हिंदी में इसे चिरायता भी कहा जाता है। जैसे कि हमने बहुत सारे कहीं वीडियो में देखा हुआ है कि चिरायता वह जो नेपाल वगैरह के यानी हिमालयन प्रदेशों में जो होता है उसे चिरायता कहा जाता है और इसमें फ़र्क बताया गया है। दरअसल दोस्तों एक ही कुल के पौधे हो सकता है कि वो हिमालयन पहाड़ियों के जो पौधे होते हैं वो बहुत ही दिव्य होते हैं और वो ज़मीन और वातावरण के हिसाब से उनमें कुछ अलग गुण हो सकते हैं, परंतु हमारे जानके जानकारी के अनुसार भूनीम भूनीम, चिरायता या कालमेघ ये एक ही वनस्पति है, एक ही प्रजाति की वनस्पति है और इनमें सभी मिलते जुलते ही गुणधर्म है। और यह जैसे कि इसका नाम है कालमेघ, यानी काल को हरने वाला यह पौधा है। इसको आप जो पहचान अगर हम बताते तो आपने बहुत सारी जगह देखा होगा, एक मिर्च के पत्ते के समान इसके हरे हरे गहरे हरे कलर के पत्ते होते हैं। और अभी यह जो है इसमें फल और फूल लगने के कगार पर है ये। तो अभी इसका जो प्रयोग करा जाता है दोस्तों, तो अधिकतर इसका पूरा पंचांग का प्रयोग करा जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें फल, फूल, पत्तियाँ और ये इसके तना, जड़ सभी शामिल है। तो इस वक्त इसको उखाड़ कर इसको सुखाकर चूर्ण बनाकर आप रख सकते हैं। यानी ठंडी के दिनों में यहाँ दिसंबर, नवंबर, दिसंबर या जनवरी तक आप इसको सहेज कर रख सकते हैं, क्योंकि यह पौधा अधिकतर बारिश के दिनों में उगता है और बारिश के बारिश के दिनों में ही होता है। आप इसको अच्छे से पहचान कर लीजिए। इसके फूल भी देखिए आप, इस प्रकार फूल और यहाँ इस प्रकार इसके ये बीज लगे हुए हैं और इन बीजों से ही इसके बहुत सारे पौधे और बन जाते हैं बारिश के दिनों में। जहाँ ये होता है अधिकतर एक जंगल में या पड़ित जो ज़मीनें होती है वहाँ जो ये होता है, तो <coughs> अधिक से अधिक बारिश के दिनों में ये उग जाता है। और इसका संग्रहण अगर आपको करना है तो यही नवंबर दिसंबर के महीने में आप या जनवरी तक इसका संग्रहण करके इसका रख सकते हैं। इसको सुखा कर आप इसका चूर्ण बना कर रख सकते हैं और औषधि प्रयोग में ला सकते हैं। अब जैसे कि हमने बताया इसका नाम कालमेघ यानी कि काल को हरने वाला, यानी इसमें सबसे प्रथम तो आप देखिए कि इसका स्वाद की बात हम करें तो यह बहुत ही कड़वा होता है और खाने में थोड़ा सा दिक्कत आ जाती है।
और हम आपको बता दें इसके गुणों के बारे में तो यह रक्त शोधक प्रवृत्ति का पौधा है। जी हाँ, इसका पत्तियों का या पंचांग का चूर्ण अगर हम लेते हैं तो हमारे रक्त को शुद्ध करता है। और जहाँ रक्त शुद्ध हो तो आप भी जानते हैं रक्त शुद्ध होने के बाद शरीर में कोई बीमारी नहीं होती और बहुत सारी बीमारियाँ जो है रक्त से या पेट विकार से जो हमें होती है तो वह सब खत्म हो जाती है। तो इसमें हम आपको बताएंगे कि जो लीवर या फिर बुखार, तो सबसे पहले तो हम बुखार की बात करें तो किसी भी प्रकार का ज्वर हो, जैसे टाइफाइड हो या फिर आपका मलेरिया हो, डेंगू हो या कोई भी वायरल इन्फेक्शन से आपको बुखार आया हो, तो बुखार में यह तीन ही खुराक में सभी प्रकार के इसके जो आपके बुखार है वो निकल सकते हैं। और इसके साथ में आप एक अगर संयोग करते हैं भुई आंवला या मुलेठी या गिलो इत्यादि का अगर संयोग करते हैं तो लीवर के जो भी डैमेजेस होते हैं, जितने भी लीवर डैमेज या आपका जो फेफड़ों के जो भी विकार होते हैं वह भी दूर हो जाते हैं। उसी प्रकार यह रक्त शुद्ध तो करता ही करता है, लेकिन आपकी जो immunity पावर है उसको बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है, जिससे कि आपको आने वाली बहुत सारी जो बीमारियां, वायरल इन्फेक्शंस जो है वो नहीं हो पाते। इसलिए यह आपकी जो उम्र होती है उम्र को भी आ, कम करने में, कहने का मतलब तरोताज़ा आपको बनाए रखने में मददगार होता है। इस प्रकार इसके बहुत सारे गुण हैं। इसके संयोग अगर हम आपको बताएं तो बुखार, सर्दी या फिर आपका जैसे कोई लीवर में फेल्योर या हृदय हृदय में फेल्योर आपका हो जाता है, तो उन सारी चीज़ों में इसके साथ में आप मुलेठी, भुई भुई आंवला जिसे कहा जाता है, शायद भुई आंवला का वीडियो हमने डाला हुआ है, इस प्रकार का अगर इसका संयोग बनाया जाए और ये रक्त शोधन में काम आता है, इसलिए कैंसर के जो पेशेंट होते हैं उनको रक्त शुद्धिकरण की ज़रूरत होती है, तो आप समझ सकते हैं कि ये कैंसर के भी काम में आता है जो रक्त शोधन के। तो इस प्रकार का यह एक अति उपयुक्त एक पौधा जो कुदरत ने हमें दिया हुआ है, कुदरत में ऐसे ढेर सारी संपदाएँ फैली हुई है। इसके बारे में अगर आपको अधिक और जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लेकिन हम आपको बताएंगे कुदरत के जो खजाने हमारे लिए, प्रकृति ने हमारे लिए जो इंसानों के लिए दिए हुए हैं, इनका संवर्धन संगोपन करने के साथ साथ इनका अगर हम हमारे नित्य जीवन में प्रयोग करते हैं तो हम बहुत सारी बीमारियां या बहुत सारी तकलीफ़ें जो हमारे जीवन में है उनको ख़त्म कर सकते हैं। घर बैठे इनका हमारा इलाज कर सकते हैं। तो आपको यह जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, और अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और यह जानकारी अधिक लोगों तक पहुंचे इसलिए हमारे वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियोज आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो। और सबसे प्रथम तो हम आपको इस अच्छे प्रकार से इस पौधे को आप देख लें, क्योंकि इसमें अभी फूल, फल, पत्तियां और पूरा तना जड़ सब इसमें लगा हुआ है, यानी अभी ये पंचांग के लिए पर्याप्त है। और इससे आप पहचान कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी वीडियो में आप सिर्फ पत्ते या फिर पौधा ही देख पाते हैं, लेकिन यहाँ इस समय आपको फूल, तना या आप इसके जो सारी चीज़ें हैं खुली खुली देख सकते हैं आप, तो इससे आपको पहचान हो सकती है। तो आज इतना ही, धन्यवाद।